कहानी की शुरुआत में हम Wednesday नाम की एक लड़की को देखते हैं। इसकी हरकतें और चॉइसेस के साथ साथ ये भी कोई आम बच्ची नहीं थी। Wednesday स्कूल आकर जब अपने लॉकर को खोलती है तो उसे वहाँ उसका भाई बंधा हुआ मिलता है। वो उसे खोलकर जब उसके हाथों को पकड़ती है तो उसे कुछ विजन आने लगते हैं, जिसमें वो अपने भाई को वहाँ बंद करने वाले लड़कों को देखती है। Wednesday वहाँ से उन लड़कों के पास जाती है जो पूल में स्विमिंग प्रैक्टिस कर रहे थे। वो वहाँ जाकर पूल में पिराना छोड़ देती है। सारे बच्चे तो निकल आते हैं, लेकिन एक पिराना एक बच्चे के गोटे को चबा जाता है। उसकी इस हरकत के बाद स्कूल वाले उसे स्कूल से निकाल देते हैं। Wednesday ने पहली बार ऐसा नहीं किया था, इससे पहले भी वो अपने हरकतों की वजह से कई स्कूलों से निकाली जा चुकी थी। इसीलिए Wednesday के मॉम डैड उसे नेवरमोर एकेडमी लेकर जा रहे थे। उसके मॉम डैड की मुलाकात नेवरमोर एकेडमी में ही हुई थी, जहां Wednesday के जैसे बहुत सारे आउटकास्ट के बच्चे पढ़ते थे, लेकिन वो वहां जाना नहीं चाहती थी। Wednesday के मॉम और डैड एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे और कभी भी कहीं भी चुम्मा चाटी शुरू कर देते थे। उसका परिवार एडम फैमिली के नाम से बहुत मशहूर था। इधर हम एक लड़के को देखते हैं जो नेवरमोर के जंगलों में ट्रैकिंग करने आया था। वो जंगल के अंदर जाकर चाय पीने लगता है और तभी कोई चीज उसके ऊपर हमला करती है और उसे मार देती है। Wednesday और उसके मॉम डैड नेवरमोर एकेडमी के प्रिंसिपल के पास जाते हैं। प्रिंसिपल Wednesday के मॉम और डैड के साथ उसी स्कूल में पढ़ा करते थे, क्योंकि नेवरमोर में बस आउटकास्ट ही पढ़ते थे। स्टोरी में outcast, mermaid, werewolf, vampire, siren और विच जैसी चीजों को कहा गया है। प्रिंसिपल Wednesday को उसके कमरे में लेकर जाती है, जहां उसकी रूममेट इनिड ने कमरे को बहुत ही कलरफुल बना रखा था, लेकिन Wednesday को सिर्फ ब्लैक कलर ही पसंद था। इनिड उसके फेस के एक्सप्रेशन को देखकर पूछती है कि तुम ठीक तो हो ना, जिस पर Wednesday के डैड कहते हैं ये जिंदा लाश की तरह ही दिखती है। इनिड Wednesday को स्कूल घुमा रही थी, तभी वहाँ एजेक्स नाम का एक लड़का Wednesday से उसका टिकटॉक I D मांग लेता है, तो वो कहती है मुझे सोशल मीडिया हड्डियों को सड़ा देने वाली बीमारी लगती है। Wednesday के घर वाले वहाँ से जाने लगते हैं तो उसकी मॉम उससे कहती है कि अब तुम यहाँ से कभी भाग नहीं पाओगी, जिस पर वो कहती है मैं आपसे वादा करती हूँ मैं यहाँ से जल्दी भाग जाऊंगी। फिर उसकी मॉम उसे एक लॉकेट गिफ्ट करती है और कहती है मैं तुम्हारी बातें दिल पर नहीं लेती। वहाँ से जाते वक्त उसके डैड वहाँ एक हाथ को छोड़ देते हैं जिसका नाम थिंग्स था। इधर शरीफ को नेवरमोर के जंगलों में टूरिस्ट के बॉडी पार्ट जंगल के अलग अलग हिस्सों में पड़ी मिलती है। ये पहली बार नहीं था, बीते कुछ दिनों में नेवरमोर के जंगलों में ये तीसरी बार हुआ था। Wednesday अपने कमरे के हिस्से की कलरफुल फिल्म निकाल देती है और इनिड से कहती है रूम में शांति बनाए रखो क्योंकि ये मेरे नोवेल लिखने का समय है। लेकिन वो गाना बजाकर डांस करने लगती है। Wednesday इनिड से गाना बंद करने को कहती है तो इनिड उसे अपने वेयरवुल्फ के पंजे दिखाकर धमकाने लगती है।
तभी वहाँ मिस थ्रोन हिल आ जाती है जो उनकी डोर मॉम थी। वो Wednesday के welcome में उसे एक ब्लैक कलर का फ्लावर गिफ्ट करती है। अगले दिन शाम को जब Wednesday कहीं जा रही थी तो थिंग्स उसे छुप छुप कर देख रहा था। तभी Wednesday के ऊपर एक स्टैचू गिरने वाला था, लेकिन वक्त रहते जेवियर नाम का एक आउटकास्ट उसे बचा लेता है, लेकिन वो बेहोश हो चुकी थी। वो होश में आती है तो वो जेवियर को thanks बोलने की बजाय उसे कहती है कि मुझसे ये उम्मीद मत रखना कि मैं तुम्हारा शुक्रगुजार रहूंगी, क्योंकि तुमने मेरी एक अच्छी मौत को टाल दिया। जेवियर उसे बताता है कि मैं तुम्हें बहुत पहले से जानता हूँ, जब हम दस साल के थे तो तुम मेरी गॉड मदर के फ्यूनरल में अपनी ग्रैंड मदर के साथ आई थी। हम दोनों हाइड एंड सीक खेल रहे थे और मैं अपने गॉड मदर के कॉफिन में जाकर छुप गया। मैं अपने गॉड मदर के साथ जिंदा जलने ही वाला था, लेकिन तुमने मुझे बचा लिया और आज मैंने तुम्हारी जान बचाकर हिसाब बराबर कर दिया। Wednesday जब अपने रूम में वापस आती है तो उसे अपने बेड पर कुछ महसूस होता है। वो बेडशीट हटाकर थिंग्स को पकड़ लेती है। वो उससे पूछती है तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तो वो कहता है मुझे तुम्हारे डैड ने तुम पर नजर रखने को कहा है। जिसके बाद वो उससे कहती है लेकिन अब तुम मेरे लिए काम करोगे, नहीं तो मैं तुम्हें हमेशा के लिए ड्रॉवर में बंद कर दूंगी। इसके बाद थिंग्स Wednesday की यहाँ से बाहर निकलने में साथ देने का वादा करता है। अगले दिन प्रिंसिपल Wednesday को एक थेरेपी सेशन के लिए लेकर जाती है, लेकिन रेस्ट रूम के बहाने वो थिंग्स की मदद से खिड़की को खोलकर वहाँ से भाग जाती है। भागते वक्त उसकी एक आदमी से टक्कर हो जाती है, जहाँ उसे एक विजन आता है जिससे उसे पता चल जाता है कि उस आदमी का एक्सीडेंट होने वाला है, लेकिन वो उसे कुछ नहीं बताती क्योंकि उसे खून खराबा बहुत पसंद था। वो वहाँ से एक रेस्टोरेंट में जाती है जहाँ उसकी मुलाकात टायलर नाम के एक लड़के से होती है। उसका कॉफी मशीन खराब हो गया था। Wednesday उससे कहती है मैं तुम्हारे मशीन को ठीक कर सकती हूँ, लेकिन इसके बदले में मुझे बर्लिंगटन स्टेशन छोड़ना होगा। वो उसके बातों को मान जाता है। Wednesday उसके कॉफी मशीन को ठीक कर देती है तो वो कहता है थोड़ी देर वेट करो, मेरी शिफ्ट खत्म होने ही वाली है। वो वहाँ वेट कर रही थी, तभी पिलग्रिम के कुछ लड़के आकर उसे परेशान करने लगते हैं, लेकिन वो उन तीनों लड़कों को अकेले ही निपटा देती है। तभी टायलर के डैड शेरिफ वहाँ आ जाते हैं। टायलर अपने डैड से कहता है कि ये कस्टमर को छेड़ रहे थे तो इसने उन्हें धो दिया। तभी नेवरमोर की प्रिंसिपल भी वहाँ आती है और वो शेरिफ से सॉरी बोलकर Wednesday को अपने साथ लेकर चली जाती है। प्रिंसिपल Wednesday के भागने की कोशिश करने वाली बात से बहुत ज्यादा नाराज थी। वापस आते वक्त उन्हें रास्ते में एक एक्सीडेंट हुआ नजर आता है। वो कहती है भगवान करे ड्राइवर ठीक हो, जिस पर Wednesday कहती है वो मर गया है, उसकी गर्दन टूट गई। अपने कमरे में आने के बाद Wednesday वायलिन बजाने लगती है। वो बहुत अच्छा बजा रही थी। स्कूल की प्रिंसिपल के साथ साथ बहुत से बच्चों को वो धुन बहुत पसंद आती है। एनिड वहाँ आती है तो उसकी नजर थिंग्स पर पड़ती है। वो Wednesday से पूछती है ये क्या है, तो वो कहती है ये हमारे एडम फैमिली के तमाम राजों में से एक राज है।
इधर दूसरी तरफ हम एक लड़के रेवन को देखते हैं। वो एक लाइब्रेरी में जाकर वहाँ के एक बुक से एक तस्वीर को फाड़ लेता है। इधर थिंग्स टायलर के घर पहुँच जाता है, जहाँ टायलर उसे देखकर डर जाता है और उसे मारने लगता है। जिसके बाद थिंग्स इशारे से उसे बैठने को कहता है और वो उसे wednesday का नंबर देकर उसे कॉल करने को कहता है। वो जब उसे कॉल करता है तो वो उससे कहती है कि हार्वेस्ट फेस्टिवल में स्कूल के सारे बच्चे आएंगे, मैं वहाँ से भागने वाली हूँ और अगर तुम मुझे स्टेशन तक पहुँचा दोगे तो मैं तुम्हें एक अच्छा इनाम दूंगी। टायलर उसकी बातों को मान जाता है। फिर जब वो लोग फेस्टिवल में जाते हैं तो प्रिंसिपल की नजर wednesday के ऊपर ही थी, इसीलिए वो एक आदमी को पैसे देकर प्रिंसिपल का ध्यान भटकाने को कहता है। टायलर wednesday के जाने से पहले उसे उसके डैड का एक पुलिस रिकॉर्ड गिफ्ट करता है जो उसने अपने सिर्फ डैड के पास से चुराया था। wednesday उस फाइल को लेकर वहां से जाने लगती है, तभी उसकी टक्कर रेवन से हो जाती है और उसे कुछ खतरनाक विजन आने लगते हैं। रेवन जंगल की तरफ जा रहा था, वो उसके पीछे भागती है और उससे कहती है रुक जाओ, तुम्हारे जान को खतरा है। लेकिन तभी वो उसे पेड़ पर अपने जादू से पकड़ कर कहता है खतरा मुझे नहीं तुम्हें है और मैं तुमसे सबको बचा रहा हूँ। वो उसे बताता है कि उस दिन स्टैचू को तुम्हारे ऊपर मैंने ही गिराया था। फिर वो wednesday को एक तस्वीर दिखाता है और कहता है इस तस्वीर में तुम ही हो जिसे मेरी माँ ने पच्चीस साल पहले बनाई थी जब वो नेवरमोर में पढ़ा करती थी, और उसने मरने से पहले मुझसे कहा था कि इस लड़की को मुझे रोकना होगा, नहीं तो वो नेवरमोर स्कूल के साथ साथ पूरी दुनिया को तबाह कर देगी। वो wednesday को मारने ही वाला था, तभी एक मॉन्स्टर आकर उसके ऊपर हमला करता है और उसे बहुत ही बेरहमी से मार देता है। जिसके बाद wednesday वहाँ से भागने का प्लान कैंसिल कर देती है। अब सीन शिफ्ट होती है तो हम wednesday को उसके रूम में देखते हैं। अब उसने वहाँ से भागने के प्लान को कैंसिल कर दिया था क्योंकि अब उसके दिमाग में बहुत से सवाल थे, जैसे कि वो दुनिया के लिए खतरा कैसे है, एक मॉन्स्टर ने उसकी जान क्यों बचाई, और उसके डैड की पुलिस रिपोर्ट जिसमें उसके डैड के ऊपर एक मर्डर का इल्जाम था। Wednesday season one episode two. अगले दिन सिर्फ स्कूल आते हैं क्योंकि wednesday के सूचना के मुताबिक उन्हें वहां रेवन की डेड बॉडी नहीं मिली थी और ना ही कोई निशान मिले थे। वो wednesday से पूछते हैं तुम वहां क्या कर रही थी, तो वो कहती है कि मैंने जंगल की तरफ रेवन को भागते हुए देखा और जब मैं उसके पीछे गई तो एक मॉन्स्टर ने उसके ऊपर हमला करके उसे मार दिया और मैं बेहोश हो गई। प्रिंसिपल कहती है कि रेवन का मर्डर वर्डर नहीं हुआ है, वो यहाँ से भाग गया है और आपको wednesday के बातों पर यकीन करने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि उसे दौरे पड़ते रहते हैं, इसीलिए हम इसकी थेरेपी भी करवा रहे हैं, ये जल्द ही ठीक हो जाएगी। wednesday प्रिंसिपल से कहती है मैं सिर्फ से अकेले में बात करना चाहती हूँ। प्रिंसिपल जब वहाँ से जाती है तो wednesday सिर्फ से कहती है कि जंगल में कोई है जो सबको मार रहा है और उसी ने रेवन को मारा है।
लेकिन तभी रेवन वहाँ सही सलामत वापस आ जाता है। अगले दिन जब wednesday को थेरेपिस्ट के पास ले जाया जाता है तो वो उससे पूछती है कि क्या तुमने सबका टेंशन अपने तरफ खींचने के लिए ये अफवाह फैलाई कि तुमने रेवन का मर्डर होते हुए देखा? तो वो कहती है मुझे पता है मैंने क्या देखा है, लेकिन मुझे तुम्हें बताने की कोई जरूरत नहीं है। फिर जब वो वहाँ से लौट रही थी तो उसे टेलर मिलता है। वो उससे कहता है कल रात तुम फेस्टिवल से कहाँ भाग गई मुझे पता नहीं, लेकिन मुझे तुम्हारे बातों पर पूरा भरोसा है। वापस आने के बाद वो उस तस्वीर के ऊपर कुछ सिंबल को देखती है जो उसे रेवन ने दिखाया था। रेवन को बिना किसी वजह के स्कूल से निकाला जा रहा था, इसीलिए wednesday थिंग्स को रेवन के पीछे भेज देती है। प्रिंसिपल के कहने पर wednesday को किसी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी में ज्वाइन होना था, इसीलिए वो बी कीपिंग क्लब ज्वाइन कर लेती है जिसमें यूगेन नाम का बस एक ही स्टूडेंट था। इधर जब थिंग्स रेवन के पीछे जाता है तो वो देखता है रेवन अपना रूप बदल रहा है। पहले तो वो एक बूढ़ा बनता है और फिर प्रिंसिपल बन जाता है। थिंग्स वापस आकर ये सारी बात wednesday को बता देता है। इसके बाद जब क्लास शुरू होने लगती है तो जेवियर उसे कहता है मेरी बगल वाली सीट खाली है, तुम चाहो तो यहाँ बैठ सकती हो। वो उसके पास जाकर बैठ जाती है। जेवियर एक मकड़ी की स्केच बनाता है जो उसके मैजिक से जिंदा भी हो जाता है, लेकिन wednesday उसे मार देती है। यहाँ पर बियांका और wednesday के बीच बहुत बहस होती है। बियांका wednesday को पसंद नहीं करती थी और ना ही wednesday बियांका को, क्योंकि पूरे स्कूल में wednesday ही थी जो बियांका के टक्कर में थी। इसके बाद wednesday इनिट को अपनी जगह बी फार्मिंग क्लब में भेज देती है, जहां योगेन उसके ऊपर लाइन मार रहा था क्योंकि उसे वेयरवुल्फ लड़कियां बहुत पसंद थी। और wednesday खुद उस मॉन्स्टर की तलाश में अकेले नेवरमोर के जंगलों में चली जाती है, जहां टायलर wednesday को अपने डैड के नजरों में आने से बचाता है। वो भी वहां अपने डैड का पीछा करते करते आ गया था। wednesday को वहां रेवन का चश्मा मिलता है। वो जैसे उसे छूती है उसे जेवियर और रेवन की लड़ाई एक लाइब्रेरी और एक बुक दिखाई देती है, इसीलिए वो वहां से उस बुक की तलाश में लाइब्रेरी में चली जाती है, लेकिन उसे वहां वैसा कोई भी बुक नहीं मिलता। तभी मिस थ्रोन वहां आती है और कहती है यहाँ तो स्टूडेंट अपनी प्यास बुझाने आते हैं, तुम यहाँ क्या कर रही हो? तो वो कहती है मैंने भी यहाँ दो वैम्पायर को एक दूसरे के दांतों में लिपटे हुए देखा। इसके बाद wednesday चोरी से जेवियर के रूम में चली जाती है क्योंकि रेवन जेवियर का रूममेट था। वो लोग बुक ढूंढ रहे थे। तभी जेवियर वहाँ आता है तो वो बेड के नीचे छुप जाते हैं। तभी बियांका भी जेवियर के रूम में आ जाती है और वो जेवियर से पैचअप करना चाहती थी। वो दोनों पहले एक दूसरे को डेट कर रहे थे, लेकिन जेवियर उसे मना कर देता है, जिससे बियांका को लगने लगता है कि जेवियर ने wednesday की वजह से उसे छोड़ा है। फिर वो उसे बताती है कि कल मैं तुम्हारी करस की रूममेट की बोट रेस में धज्जियां उड़ाने वाला हूँ। थिंग्स और wednesday नीचे से उसकी पूरी बात सुन रहे थे। wednesday वापस आकर इनिट से कहती है कल मैं भी तुम्हारे साथ बोट रेस में हिस्सा लूंगी, इस बार बियांका को मैं हरा कर रहूंगी। अगले दिन रेस शुरू होती है। इस रेस का कोई भी नियम कानून नहीं था।
इस गेम में जो प्लेयर सबसे पहले गुफा तक जाकर झंडे को लेकर वापस आएगा वो टीम जीत जाएगी। गेम शुरू होता है और बियानका का एक मरमेड दोस्त पानी में कूदकर एक टीम के बोट को डुबा देता है, लेकिन जब वो वेंसडे के बोट की तरफ बढ़ता है तो थिंग्स उसके ऊपर जाल फेंक कर उसे पानी में ही फंसा देता है। किनारे पर तीन टीम पहुंचती है। सारे लोग फ्लैग लेने जाते हैं तो इनिड जोकर टीम के बोट में अपने पंजों से होल कर देती है। सारे लोग फ्लैग लेकर लौट रहे थे, लेकिन जब वेंसडे गुफा से फ्लैग लेकर लौटने लगती है तो उसे एक विजन आती है जहां उसे उसकी ही जैसी एक लड़की अपने हाथों में किताब लिए हुए दिखाई देती है। होश में आने के बाद वो वापस से फ्लैग लेकर बोट पर चली जाती है। जोकर की नाव तो छेद होने की वजह से डूब जाती है और मरमेड वापस से वेंसडे के नाव के ऊपर हमला करता है, लेकिन थिंग्स पानी में जाकर मरमेड को एक जोरदार घूसा मारता है। इधर वेंसडे अपने नाव से भाले को निकालकर बियानका के नाव में होल करके उसे डुबा देती है और इनिड की टीम मैच जीत जाती है। चार सालों में ये पहली बार हुआ था जब बियानका को किसी ने हराया था, इसीलिए आज वो गुस्से से आग बबूला हो रही थी। रात को वेंसडे एक स्टैचू के पास जाती है जिसके बुक के पीछे वही सिंबल था जिसे उसने अपने सपनों में देखा था। वो वहाँ स्टैचू के बुक के ऊपर लिखे पहेली को सुलझाती है तो वहाँ रास्ता बन जाता है और वो उसके अंदर चली जाती है जहाँ उसके मॉम डैड के साथ साथ बहुत से सीक्रेट सोसाइटी के लोगों की तस्वीरें थी। उसे वहाँ वो बुक भी मिल जाता है, लेकिन वो बुक को लेकर आ ही रही थी तभी उसे कोई मारकर बेहोश कर देता है। Wednesday season one episode three. Wednesday को होश आता है तो कुछ लोगों ने उसे बंदी बनाया हुआ था। ये लोग सीक्रेट सोसाइटी के लोग थे जो यहाँ मास्क लगाकर आए थे, लेकिन उनके आवाज को सुनते ही वेंसडे उन्हें पहचान लेती है और कहती है तुम अपना मास्क हटा सकते हो छिछोरो। अब जब वेंसडे को उन लोगों के सीक्रेट सोसाइटी का पता चल गया था तो जेवियर उसे अपने क्लब को ज्वाइन करने को कहता है। बियानका उन लोगों को ऐसा करने से मना कर रही थी, लेकिन वेंसडे कहती है मुझे इस बकवास से क्लब में शामिल होने का कोई शौक नहीं है। इसी दौरान वो अपनी रस्सी को भी खोल चुकी थी। वो वहाँ से जाते जाते कहती है तुम छोटे बच्चे ठीक से किडनैप करना भी नहीं जानते। वापस आने के बाद वो उस बुक पर उस तस्वीर को लगाकर कंप्लीट करती है और बुक पढ़ने लगती है। अगले दिन प्रिंसिपल नेवरमोर के बच्चों को एक प्रोजेक्ट देती है जिसमें उन्हें शहर पिलग्रिम वर्ल्ड के दुकानों में जाकर काम करना था। शहर पहुंचने के बाद वेंसडे जेवियर को वो बुक दिखाकर पूछती है कि क्या तुम इस बुक को पहचानते हो, तो वो कहता है इसे लेकर रेवन और मेरे बीच लड़ाई भी हुई थी। फिर जेवियर उसे कहता है इस बुक में जोसेफ क्रैक्स स्टोन के साथ तुम क्या कर रही हो, जबकि ये बुक तो तीस साल से भी पुरानी है। वेंसडे जेवियर से पूछती है कि तुम जोसेफ के बारे में और क्या क्या जानते हो, जिस पर वो कहता है कि अगर तुम्हें उसके बारे में ज्यादा कुछ जानना है तो तुम्हें जोसेफ मीटिंग हाउस जाना चाहिए। इधर दूसरी तरफ मेयर वहाँ आता है तो सिर्फ उससे कहता है जंगल में कुछ ऐसी चीज छुपी है जो सबकी जान ले रही है। सारे स्टूडेंट अलग अलग दुकानों में जाकर काम करने लगते हैं। इनिड और एजेक्स को एक साथ खिलौने की दुकान पर काम करने को मिला था।
जहां वो उसके ऊपर लाइन मार रही थी। वो उसके हिंट को नहीं समझता तो वो फ्रस्ट्रेटेड होकर खुद ही हुकअप के लिए पूछ लेती है। वेंसडे एक वेटर बनी थी, लेकिन उसके एटीट्यूड को देखकर कोई भी उससे खाने की एक भी चीज नहीं लेता। इधर योगेन बैठकर पेस्ट्री ठूस रहा था, तभी पिलग्रिम के बदमाश लड़के आकर उसे परेशान करने लगते हैं, जिसके बाद वेंसडे वहां आकर उन्हें अच्छा सबक सिखाती है। वो उसे अपने साथ अपने बुक वाले क्रैक्स स्टोन के बारे में जानने के लिए उसके मीटिंग हाउस में जाती है। उस, उसे वहाँ क्रैक्स स्टोन की बहुत सारी चीजें और एक पेंटिंग दिखाई देती है। उस पेंटिंग में वो उस लड़की को बुक लिए हुए देखती है जिसे उसने गुफा के पास अपने विजन में देखा था। उसे वहाँ उस पेंटिंग वाली लड़की की बुक भी मिल जाती है, लेकिन वो बुक नकली थी। तभी वहाँ एक लेडी आती है तो वेंसडे उससे असली किताब के बारे में पूछती है तो वो कहती है वो बुक चोरी हो गई है और ये ओरिजिनल मीटिंग हाउस नहीं है। इसके बाद वेंसडे टेलर से मिलने उसके कॉफी हाउस में जाती है और क्रैक्स के ओरिजिनल मीटिंग हाउस के बारे में पूछती है तो वो उसे बता देता है। वो वहाँ से अकेले उस पुराने मीटिंग हाउस में चली जाती है। वहाँ एक आदमी उससे कहता है ये मेरी जगह है, निकलो यहाँ से। जिसके बाद थिंग्स उस आदमी के मुंह पर ही हमला कर देता है और वो आदमी वहाँ से भाग जाता है। उसे वहाँ कुछ नहीं मिलता तो वो वहाँ से जाने लगती है, लेकिन तभी उसे एक विजन आता है जहाँ क्रैक्स स्टोन एडम नाम की एक लड़की को चुड़ैल साबित करके उसे मीटिंग हाउस में बंद कर देता है, जहाँ पहले से और भी लोग बंधे थे। जोसेफ क्रैक्स स्टोन उन लोगों को शैतान समझता था क्योंकि ये सारे आउटकास्ट के लोग थे। वो पिलग्रिम के लोगों के साथ मिलकर उस मीटिंग हाउस में आग लगा देता है। एडम अपनी माँ को छुड़ाने की कोशिश करती है, लेकिन वहाँ मौजूद सारे लोगों का हाथ जमीन से बंधा था सिवाय एडम के। एडम की माँ के कहने पर उसे बेसमेंट के जरिए वहाँ से भागना पड़ता है और क्रैक्स सारे आउटकास्ट को जिंदा जला देता है। एडम वेंसडे के पास आती है और कहती है वो हम सबको मार देगा। तभी क्रैक्स स्टोन वहाँ आ जाता है और वेंसडे वापस से प्रेजेंट में आ जाती है। वो होश में आकर थिंग्स को बताती है मैंने उसे देखा, मुझे लगता है वो मेरी चार सौ साल पुरानी पूर्वज है। तभी वहाँ वो मॉन्स्टर आकर उस मीटिंग हाउस पर हमला करता है, लेकिन वो वेंसडे को देखकर वहाँ से भाग जाता है। वेंसडे और थिंग्स उसका पीछा करते हैं, लेकिन वो देखती है कि उस मॉन्स्टर के कदमों के निशान इंसान में बदल गए हैं। तभी जेवियर वहाँ आ जाता है क्योंकि वो उसका पीछा कर रहा था। वेंसडे उसे मॉन्स्टर के कदमों के निशान दिखाने लगती है, लेकिन वो पानी की वजह से गायब हो जाता है। अगले दिन जोसेफ क्रैक्स स्टोन की एक मूर्ति की स्थापना होने वाली थी क्योंकि पिलग्रिम के लोग उसे एक फ्रीडम फाइटर मानते थे और आज वेंसडे को वहाँ वायलिन बजाने के लिए बुलाया गया था। लेकिन वो लोग जैसे स्टैचू की स्थापना करते हैं, थिंग पूरी स्टैचू को जला देता है क्योंकि वेंसडे के कहने पर उसने पहले ही स्टैचू के ऊपर फ्यूल डाल दिया था। सारे लोग आग देखकर वहां से भाग जाते हैं, लेकिन वेंसडे स्टैचू को जलता देख मुस्कुरा रही थी। प्रिंसिपल को वेंसडे के ऊपर शक था, लेकिन उसके पास वेंसडे के खिलाफ कोई सबूत नहीं थे। इधर हम उस ओल्ड मीटिंग हाउस के बूढ़े को देखते हैं। वो मॉन्स्टर आता है और उसके ऊपर हमला कर देता है, लेकिन वो बूढ़ा मरते मरते मॉन्स्टर की कुछ तस्वीरें ले लेता है। पुलिस को खबर मिलती है तो वो वहाँ इन्वेस्टिगेट करने लगते हैं, जहाँ उन्हें उस बूढ़े के कैमरे से उस मॉन्स्टर की तस्वीर मिल जाती है। इधर इनेट एजेक्स से मिलने के लिए बहुत एक्साइटेड थी, लेकिन एजेक्स जैसे ही गलती से अपने बालों को देखता है वो पत्थर का बन जाता है। Wednesday season one episode four. अगले दिन थिंग्स मुर्दा घर जाकर कैमरा के ऊपर ब्लैक बबल गम लगा देता है और डोर को खोलता है तो वेंसडे अंदर आती है। वेंसडे उस बूढ़े आदमी के जख्मों को देखने आई थी जिसे मॉन्स्टर ने मारा था। वो सारे डेटा को अपने एक डिवाइस में रिकॉर्ड करती है और थिंग्स उसकी फाइल तैयार करने में जुट जाता है। तभी शेरिफ और डॉक्टर अनवर वहाँ आ जाते हैं तो वेंसडे वहाँ एक बॉक्स में सो जाती है। उस बॉक्स को खुला देखकर जब डॉक्टर उसे चेक करते हैं तो वेंसडे को देखकर उसे लगता है कि ये तो एक लाश है। फिर जब थिंग्स वहाँ आता है तो वो कहती है थोड़ी देर और सोने दो, बहुत मजा आ रहा है। वेंसडे अपनी इन्वेस्टिगेशन से ये पता लगाती है कि वो मॉन्स्टर बॉडी पार्ट्स इकट्ठा कर रहा है। अगले दिन जब वो स्कूल जाती है तो उसे जेवियर के गर्दन पर किसी चीज के पंजों के निशान दिखाई देते हैं। और आज मिस थ्रोन हॉल सारे बच्चों को रात में होने वाली एक डांस पार्टी के बारे में बताती है। स्कूल के बाद हम जेवियर को एक केबिन से निकलते हुए देखते हैं। वेंसडे को उसके जख्मों पर शक था तो वो उसका पीछा करते हुए वहाँ पहुँच गई थी। वो वहाँ बहुत सारे मॉन्स्टर के स्केचेस को देखती है। वो वहाँ से जाने लगती है तो जेवियर उसे देख लेता है, लेकिन वेंसडे उसका ध्यान भटकाने के लिए कह देती है कि क्या आज तुम मेरे साथ डांस पार्टी में चलोगे। वेंसडे जेवियर के ड्राइंग को ले जाकर शेरिफ को दिखाती है, लेकिन शेरिफ कहता है इससे हम किसी को पकड़ नहीं सकते, कोई ठोस सबूत लेकर आओ। इसके बाद वेंसडे अपने सारे रिसर्च को यूगेन के बी फार्मिंग में सजा देती है। यूगेन उनमें से एक स्केच को देखकर कहता है मैं इस जगह को जानता हूँ, और फिर वो वेंसडे को अपने साथ उस जगह पर लेकर जाता है। वो दोनों उस गुफा के अंदर जाते हैं जहाँ उसे बहुत सारी हड्डियाँ और एक हथकड़ी भी दिखाई देती है। थोड़ा छानबीन करने पर उसे वहाँ एक नुकीला नाखून भी मिलता है। वेंसडे नाखून को अपने पास रख लेती है और फिर जेवियर के उस पेंटिंग वाले केबिन में जाकर उसके डस्टबिन में से एक खून लगा हुआ कपड़ा निकाल कर अपने पास रख लेती है। वो जाने लगती है तभी जेवियर वहाँ आकर पूछता है तुम यहाँ क्या कर रही हो? तो वो पूछती है तुम्हें ये चोट कैसे लगी? तो वो बताता है पिछले कुछ दिनों से ये मॉन्स्टर मेरे सपनों में आता है, इसीलिए मैं इसकी स्केच बनाता हूँ। लेकिन एक बार मैंने अपने जादू पर कंट्रोल खो दिया और स्केच के अंदर से मॉन्स्टर के पंजे ने निकलकर मुझे नोच लिया। जिसके बाद जेवियर वेंसडे के ऊपर गुस्सा करने लगता है और उसे वहाँ से जाने को कहता है क्योंकि वो उसके ऊपर शक कर रही थी। वेंसडे वहाँ से जेवियर के खून लगे कपड़े और मॉन्स्टर के नेल को ले जाकर शेरिफ को दे देती है और कहती है डी एन ए टेस्ट करवा कर देख लो, इतना सबूत काफी है। इसके बाद वेंसडे यूगेन के पास जाती है और कहती है अब हम दोनों के ही पास डांस के लिए डेट नहीं है, हमें रात को गुफा में जाकर मॉन्स्टर को ढूंढना चाहिए। रात को वेंसडे यूगेन के साथ जंगल में जाने की तैयारी कर रही थी, लेकिन तभी टायलर उसके दरवाजे पर तैयार होकर आता है क्योंकि थिंग्स ने अपने तरफ से वेंसडे के नाम पर उसे डांस पार्टी में साथ चलने के लिए इनवाइट किया था।
टायलर बहुत खुश था, इसीलिए Wednesday अपनी गुफा में जाने के प्लान को कैंसिल करके उसके साथ जाने का सोचती है।
शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया।
थिंग्स ने उसके लिए ब्लैक कलर के एक ड्रेस को भी लाया था। Wednesday जब वहाँ से जाने लगती है तो यूगिन वहाँ आता है, तो वो उससे कहती है हम दोनों गुफा में कल जाएंगे, लेकिन यूगिन Wednesday को बिना बताए अकेले ही गुफा की तरफ निकल जाता है। इधर सारे लोग पार्टी में जाकर खूब एंजॉय कर रहे थे। इनिड डेट पर एजेक्स को जलाने के लिए पिलग्रिम के एक बदमाश बच्चे को लेकर आई थी, जो वहाँ के मेयर का बेटा भी था। एजेक्स भी ठीक होकर अपने डेट के साथ पार्टी में आया था और जेवियर बियांका के साथ था। लेकिन जब Wednesday वहाँ आती है तो जेवियर की जलने लगती है। फिर जब सारे लोग डांस करना शुरू करते हैं तो Wednesday के डांस करने के तरीके को देखकर सारे लोग हैरान रह जाते हैं, क्योंकि वो बहुत ही अजीब तरह से डांस कर रही थी। तभी पिलग्रिम के लड़के वहाँ टैंकर लेकर आते हैं और डांसिंग क्लब के फायर एक्सटिंग्विशर पंप में पाइप लगा देते हैं। इधर योगेन जंगल में पहुँच गया था और छुपकर मॉन्स्टर का वेट कर रहा था। तभी वहाँ कोई आता है और उस गुफा में एक ब्लास्ट करके भाग जाता है। जेवियर टायलर को Wednesday के साथ देखकर जल रहा था, तो वो बियांका से कहता है तुम अपने लॉकेट को उतार कर अपने सायरन से मुझे उसे भूलने में मदद करो, जिस पर वो भड़क जाती है। वो कहती है तुमने तो पहले सबसे कहा कि मैंने अपने सायरन से तुम्हें वश में किया है और अब तुम्हें किसी को भुलाने के लिए वापस से मेरी मदद चाहिए। तभी वहाँ पूरे फ्लोर पर खून की बारिश होने लगती है, सारे लोग डर कर भाग जाते हैं। लेकिन Wednesday को और ज्यादा मजा आने लगता है। बट जो बारिश हो रही थी वो खून नहीं कलर था, जिसे पिलग्रिम के लड़कों ने Wednesday से बदला लेने के लिए वहाँ गिराया था। तभी एकदम से Wednesday को एक विजन आता है और उसे पता लगता है कि यूगेन खतरे में है, इसीलिए वो जंगल की तरफ उसे बचाने भाग जाती है। इधर इनिड को जब पता लगता है कि एजेक्स फ्रीज होने की वजह से उस दिन नहीं आया था, तो वो उसके साथ अपना अधूरा काम पूरा करने लगती है। यूगेन उस मॉन्स्टर से बचकर भाग रहा था। वो मॉन्स्टर उसके ऊपर एक बार हमला करता ही है कि तभी Wednesday उसे ढूंढते हुए वहाँ आ जाती है। वो मॉन्स्टर Wednesday को देखकर वहाँ से भाग जाता है। मिस थ्रोन भी Wednesday का पीछा करते करते वहाँ पहुँच जाती है। तो दोस्तों ये मैंने Wednesday सीरीज के आठ एपिसोड में से चार को एक्सप्लेन किया है। बाकी के एपिसोड इस वीडियो पर पाँच सौ लाइक होने पर आ जाएंगे। वैसे मैंने इस तरह के और भी कई सारे फैबुलस वेब सीरीज को एक्सप्लेन किया है, अगर आपने उन्हें नहीं देखा तो स्क्रीन के लेफ्ट साइड में दिए वीडियो पर क्लिक करके उन्हें देख सकते हो। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसे लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करने के बाद जो।